जय हिंद, वंदे मातरम। Welcome to my channel Lakshya three. मैं हूं WASEEM और स्वागत है आप सभी लोग को इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले how to become Indian Coast Guard pilot, भारतीय तटरक्षक बल में पायलट कैसे बनते हैं, इस वीडियो में हम लोग संपूर्ण विश्लेषण करने वाले हैं। Indian Coast Guard में यदि आप पायलट बनना चाहते हैं, आप युवा हैं और उसके लिए योग है, तो ये वीडियो आपके लिए है। आप Indian Coast Guard में पायलट कैसे बन सकेंगे, पायलट बनने से संबंधित इसमें संपूर्ण जानकारियाँ स्टेप बाय स्टेप दी जाएगी। जैसे मैं Indian Coast Guard pilot बनने के लिए आपका Educational Qualification क्या होनी चाहिए, मेडिकल टेस्ट में यानी फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट की बात की जाए तो आपका हाइट, वेट, चेस्ट कितना होना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि Indian Coast Guard pilot में ज्वाइनिंग लेने के लिए आपको कौन-कौन से प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। आपको जो भी प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा Indian Coast Guard में पायलट बनने के लिए, वो सभी प्रोसेस का हम लोग संपूर्ण विश्लेषण स्टेप बाय स्टेप एक एक करके देखने वाले हैं। तो आइए इस वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिए। Indian Coast Guard pilot कैसे बनते हैं उससे संबंधित संपूर्ण जानकारियाँ इस वीडियो में दी जाएगी। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी अपील है कि यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करें, ताकि कोई भी इस तरह का लेटेस्ट खबरें आपको वीडियो के माध्यम से सबसे पहले जानकारी मिल सकेगी। Indian Coast Guard की तरफ से असिस्टेंट कमांडेंट की हर एक साल की नोटिफिकेशन जारी की जाती है वैकेंसी के लिए, इसमें general duty, general duty pilot और पायलट सीपीएल की पोस्ट शामिल उसमें होती है। तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि Indian Coast Guard में जनरल ड्यूटी पायलट और पायलट सीपीएल कैसे बन सकते हैं Indian Coast Guard में। यदि क्वालिफिकेशन की बात करी जाए जनरल ड्यूटी पायलट के लिए, should hold a bachelor degree of recognised university with minimum 55% marks in aggregate, mathematics and physics as subject up to intermediate और क्लास 12। मैं आपको बता दूंगा कि Indian Coast Guard में जनरल ड्यूटी में पायलट बनने के लिए आपके पास बैचलर की डिग्री प्राप्त होना जरूरी है, जो बैचलर में आपको कम से कम 55% अंक होना अनिवार्यता है। और साथ ही साथ बैचलर की डिग्री में यदि आपके पास 55% अंक है, लेकिन गाइस इसमें यह भी रूल दिया गया है कि आपका 10+2 में यानी 12वीं कक्षा में भौतिकी विज्ञान और मैथमेटिक्स होना आवश्यक है, तभी आप इसके लिए योग्य है। यानी आपके पास बैचलर की डिग्री प्राप्त होनी चाहिए। बैचलर की डिग्री में आपके पास कम से कम 55% मार्क्स होना चाहिए। बैचलर की डिग्री में यदि आपका आर्ट्स है या साइंस है या कॉमर्स है या इंजीनियरिंग की डिग्री है, आपके पास कुछ भी का डिग्री है बैचलर की डिग्री और उसमें 55% आपके अंक हैं तो आप इसके लिए योग्य हैं। और साथ ही साथ आपका 10+2 में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स होना आवश्यक है, तब आप Indian Coast Guard general duty pilot बन सकेंगे। ये आप क्वालिफिकेशन समझे। अब इसकी क्वालिफिकेशन, नेक्स्ट पोस्ट की क्वालिफिकेशन की बात करी जाए जिसे सीपीएल पायलट बोला जाता है।
Ten plus two और its equivalent with minimum of sixty percent marks and at the same time you should have commercial pilot license issued by DGCA। इसका मतलब ये हुआ गाइज कि आपका बारहवीं में भौतिकी विज्ञान और गणित के साथ साथ 60 परसेंट मार्क्स होना चाहिए और 60 परसेंट मार्क्स के साथ साथ आपके पास कॉमर्शियल पायलट का लाइसेंस लाइसेंस होना ज़रूरी है, जो डीजीसीए के अंतर्गत आपका इशूड होना चाहिए डीजीसीए से, जिसे डायरेक्टर जनरल सिविल एविएशन बोला जाता है। यानी टेन प्लस टू और साथ ही साथ टेन प्लस टू में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स होना चाहिए और ये टेन प्लस टू में आपके पास सिक्सटी परसेंट भी मार्क्स होना चाहिए और आपके पास कॉमर्शियल पायलट का लाइसेंस भी होना चाहिए जो इशूड बाय यानी इशूड बाय आपका रहेगा रजिस्टर्ड डीजीसीए से। अगर ये आपके पास है तो आप Indian Coast Guard में सीपीएल पायलट के लिए आवेदन आसानी से कर सकेंगे। और यदि इसकी एज एज क्राइटेरिया की बात करी जाए तो इसमें एज आपका मिनिमम 19 होना चाहिए और मैक्सिमम आपका 25 होना चाहिए, यानी 19 टू 25 ईयर्स आपका एज होना चाहिए, तभी आप Indian Coast Guard pilot बन सकेंगे। और इसमें ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन साल की छूट दी जाती है और जो कैंडिडेट एससी और एसटी कास्ट से बिलोंग करते हैं तो इसमें पाँच साल की छूट दी जाती है। तो यहाँ तक आप समझे कि Indian Coast Guard में जो असिस्टेंट कमांडेंट के लिए वैकेंसी निकलती है तो उसमें जो पोस्ट होती है जनरल ड्यूटी पायलट और सीपीएल पायलट की पोस्ट होती है और जनरल ड्यूटी के पायलट होती है। तो ये जितनी भी पोस्ट के नाम होता है इसका मतलब आप क्वालिफिकेशन और Age Limit समझ गए। अब बात आती है कि ये आप इसके योग हैं तो योग होने के बाद साल में हर एक साल वैकेंसी निकलती है Indian Coast Guard के तरफ से, जो आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होता है। और आप जैसे ही ऑनलाइन ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते हैं तो जो आपका पहला प्रोसेस इसमें होता है वो शॉर्ट लिस्टिंग होती है। जब आप शॉर्ट लिस्टिंग से भी क्वालिफाई कर जाते हैं, जब शॉर्ट लिस्टिंग में आपका नाम शामिल कर लिया जाता है, उसके बाद आपको प्रीलिमिनरी टेस्ट से गुजरना पड़ता है, जिसे पीटी बोला जाता है, प्रारंभिक परीक्षा। जो प्रारंभिक परीक्षा में मुख्यतः चार प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ता है। सबसे पहले mental ability test, cognitive aptitude test and picture perception test और डिस्कस टेस्ट। यही आपको प्रोसेस से गुजरना पड़ता है पीटी में। जो इसमें आपको मेंटल एबिलिटी टेस्ट में आप आपको रीजनिंग जैसे सवाल पूछे जा सकते हैं। एग्जैक्टली मैं जो बोल रहा हूँ वही आपको सवाल नहीं पूछे जा सकते हैं। आप मेंटल एबिलिटी टेस्ट में जो आपके लेसन चैप्टर आते हैं उससे संबंधी आपके सवाल पूछे जा सकते हैं। उसके बाद और उसके बाद अगर पिक्चर परसेप्शन की बात करें तो उसमें चित्रे वहाँ पे देखना रहता है, जो चित्रे आपको पहचान करनी होती है, चित्रे के हिसाब से आपको वहाँ पे पूछ दिया जाएगा स्टोरी लिखने के लिए या चित्रे पे आपको कुछ लेक्चर देने के लिए उस जगह पे बोला जा सकता है। ये आपका पिक्चर परसेप्शन में वहाँ पे सवाल पूछा जाता है। उसके बाद डिस्कशन टेस्ट होती है, यानी जीडी भी वहाँ पे टेस्ट लिया जाता है जिसे ग्रुप डिस्कशन बोला जाता है। यदि आप किसी पिक्चर को देखें तो आप उसके लिए आप कैसे उसको हैंडल कर सकेंगे या किसी भी आप स्टोरी को एक पिक्चर पे कैसे बना सकेंगे किसी भी स्टोरी को, उसके हिसाब से वहाँ पे डिस्कशन टेस्ट ली जाती है। यही आपका पहला प्रोसेस होता है प्रीलिमिनरी Selection Process जो पहला होता है Indian Coast Guard के लिए। ये आपका स्टेज वन होता है। अब स्टेज टू की बात कर लिया जाए, जब आप पीटी में प्रारंभिक परीक्षा में पास कर जाते हैं तो सेकंड जो आपका प्रोसेस होता है वो होता है मेंस। मेंस नहीं गाइस, एक तरफ से कह लिया जाए स्टेज टू। स्टेज टू की बात करें तो इसमें फाइनल सिलेक्शन के लिए इसमें तैयार करवाया जाता है कैंडिडेट को। जब आप प्री के लिए पास करते हैं उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन जिसे स्टेज टू बोला जाता है, जो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। जो सबसे पहले आपको फाइनल सिलेक्शन में जो बुलाया जाता है वो साइकोलॉजी, साइकोलॉजिकल टेस्ट लिया जाता है, साइकोलॉजिकल टेस्ट और उसके बाद ग्रुप टास्क और इंटरव्यू। इंटरव्यू में आपको पर्सनालिटी टेस्ट जैसे सवाल पूछे जाते हैं, वहाँ पर पर्सनालिटी आपका देखा जाता है। साइकोलॉजिकल टाइप के कई सारे आपको सवाल वहाँ पे पूछे जाते हैं, ग्रुप डिस्कशन भी इसमें भी ली जाती है। इस तरह से आपको फाइनल सिलेक्शन में कुछ सवाल पूछे जाते हैं। और उसके बाद जब ये सब में आप क्वालिफाई कर जाते हैं, यानी फाइनल सिलेक्शन यानी स्टेज टू को आप पास कर जाते हैं, तो थर्ड आपका प्रोसेस होता है वो होता है मेडिकल टेस्ट। जो मेडिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की बात करें तो आपका हाइट मिनिमम होना चाहिए असिस्टेंट कमांडर के लिए, जिसे जीडी बोला जाता है, 157 सेंटीमीटर, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपका हाइट होना जरूरी है असिस्टेंट कमांडर जीडी के लिए। यदि असिस्टेंट कमांडेंट पायलट की बात कर लिया जाए तो इसमें आपका हाइट होना चाहिए पुरुष अभ्यर्थी के लिए एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और लेंथ की बात कर कह लिया जाए तो मिनिमम 99 सेंटीमीटर होना चाहिए। और यदि वजन की बात कर लिया जाए तो कद और आयु के हिसाब से आपका वजन होना ज़रूरी है। और चेस्ट की बात करें तो बस आपके पास पाँच सेंटीमीटर चेस्ट का आपके पास फुलाव होना ज़रूरी है। यदि आपके पास जितना भी चेस्ट है लेकिन आपका पाँच सेंटीमीटर चेस्ट का फुलाव होना ज़रूरी है। यदि आपके पास चेस्ट का वो 85 सेंटीमीटर आपका चेस्ट है तो उसमें आपको पाँच सेंटीमीटर चेस्ट का फुलाव करना होगा, यानी 85 टू 90 सेंटीमीटर आपको फुलाकर चेस्ट करना ज़रूरी होगा। यदि आई साइट की बात करें यानी आपका आँख होना चाहिए असिस्टेंट कमांडर जीडी के लिए सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई नाइन की बात कर लिया है तो अनकरेक्टेड विदाउट ग्लास होना चाहिए और यही six by six, six by six corrected with glass के साथ होना चाहिए। और यही दूसरे पद की बात करिए जाए असिस्टेंट कमांडर जीडी पायलट जिसे बोला जाता है या सीपीएल होल्डर एसएस के लिए, इसमें आपका आई होना चाहिए six by six in one eye and six by nine in other correctable to six by six, ये आपका होना चाहिए असिस्टेंट कमांडर जीडी पायलट या सीपीएल होल्डर एसएस के लिए। ये मैं आपको फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के बारे में बताया। जब आप ये दो प्रोसेस यानी थर्ड प्रोसेस से गुजरते हैं तो ये तीसरा प्रोसेस में आपको मेडिकल टेस्ट के साथ साथ आपका मेडिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी लिया जाता है, जो आपको ये सब कुछ होना ज़रूरी है।
और जब आप मेडिकल टेस्ट में भी पास कर जाते हैं तो उसके बाद नेक्स्ट जो आपका प्रोसेस होता है वो होता है सी पी एस एस। जब आप सी पी एस एस भी क्वालिफाई कर जाते हैं तो सबसे लास्ट जो आपकी चरण होती है सिलेक्शन लेने के लिए वो होती है मेरिट लिस्ट। यदि आपका मेरिट लिस्ट में नाम शामिल हो जाता है तो उसके बाद आप Indian Coast Guard में पायलट आसानी से बन सकते हैं। तो ये थी गाइज Indian Coast Guard कैसे बनते हैं इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी है। यदि आपको इस तरह का और भी जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। Thanks for watching.